नमस्कार दोस्तों मैं विक्रम और आप सब देख रहे हैं विक्रम गार्डनिंग नोलेज तो दोस्तों आज मैं आप सबको ड्रैगन फूरूट के बारे में बताऊंगा जिसे हिंदी में पीतिया बोलते हैं और इसे अंग्रेजी में ड्रैगन फूरूट तो इसके बारे में बताऊंगा और कटिंग लगा कर दिखाऊंगा दोस्तों कटिंग लगा कर ग्रोव करके दिखाऊंगा दोस्तों तो आप सब बने रहें आप सबको बहुत मज़ा आने वाली है आप सब बहुत अच्छे लगने वाली दोस्तों तो अंटक बने रहें वीडियो में तो चलते हैं विडियो की ओर, तो देखिए यह ड्रैगन फुरूट है जिस तरह से लंबे हो चुके हैं दोस्तों इसे कट कर लेनी है, joint डेक पारे हैं, इसे कट कर सकते हैं और आप न्यू न्यू प्लांट्स इसे ग्रोव कर सकते हैं, और बहुत ऐखे हैं, से फ्रिटिंग आती है, ये दो करती है दोस्तों और ये लो मेंटेनेंट प्लांट से ज़्यादा के जरूरती होती है बस एक बात का ध्यान रखनी होती है दोस्तों कि वाटर लोगिंग नहीं होनी चाहिए पानी जो जमा होती है वो नहीं होनी चाहिए तो मैंने इसे कट कर लिये हैं दोस्तों और पॉली बे और इसे साइड कर दें और रूट आपके 10-15 दिन में जर्मिनट हो जाएंगे दोस्तों बहुत ही आसानी से तो आप सब उगाएं इसे और जो ड्रैगन फुरिट है इसके फल बहुत ही अच्छे लगते हैं और इसके जो फल होते हैं इनकी बहुत सारे फाइदे हैं दोस्तों आप सर देख लिजेगा उगल में डायबेडी सुगर और यहां तक कैंसर में भी बहुत लागकारी सावित हो होती है इसके जो फल में तो देखिये लग चुका है और मैं आपको कि दोफ्टेक बाद अप्डेट देता हूं दोस्तो अनले लीए दोस्तों 10 त 14 दिन पूरे हो चुके हैं और मैं आपको अप्डेत देता हूं ड्रैगन पुरुट का तो आएज देख जासा मने से तो देख पार यह ड्रेगन प्रूड है और मैं दिखाऊंगा कि किस तरह से रूट जर्मेट हुए हैं और बहुत ही अच्छे रूट जर्मेट हुए हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं केमरे में दोस्तो कितनी अच्छी रूट जर्मेट हुए हैं और भी मैं दिखा दिता एक दो ताप कि आपको और जादा कन्फर्म हो जाए कि नहीं भाई अच्छे से कितने अच्छे देखिये रूड जर्मेट हो चुके हैं आप देख पार जैसे कि अगर आप चैनल में नहीं है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा वीडियो को लाइक कर दिजेगा और कैसी ल